Hello friends, welcome to my channel green house. और आज का हमारा पौधा है गुलाब का पौधा। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ गुलाब के पौधे के सूखने के कारण। तीन ऐसे कौन से कारण हैं जिसकी वजह से गुलाब का हमारा पौधा सूख जाता है। अगर हम नया पौधा लगाते हैं तो वो एकदम से सूख जाता है, या फिर आपका कोई पुराना पौधा है वो भी अचानक से सूख रहा है, तो उसके पीछे क्या कारण है और आपको उसको कैसे बचाना है। तो तीन चीज़ें हैं आज के इस वीडियो में जो कि मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। अगर आपको पूरी जानकारी चाहिए, अपने सूखते हुए पौधे को बचाना है, आपको गुलाब का पौधा आप लगाते हैं बार-बार फिर भी वो ख़राब हो जाता है, तो, तो आज का ये वीडियो देखने के बाद आपका गुलाब का पौधा कभी भी नहीं सूखेगा, कभी भी नहीं मरेगा और हमेशा आपके गार्डन में फूलों से भरा रहेगा। सबसे पहला पॉइंट, अगर आप नर्सरी से गुलाब का नया पौधा लेकर आते हैं और आपने अपना पौधा लगाया, लेकिन लगाते ही दो चार दिन में ही आपका पौधा सूख गया, तो ऐसे में आपको क्या करना है, इसको कैसे बचाना है। लेकिन सबसे पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि आपका पौधा ख़राब क्यों हुआ। अगर आप नर्सरी से नया पौधा लेकर आते हैं तो कभी भी जो इसका रूट बॉल है, रूट बॉल यानी जिस मिट्टी में गुलाब का पौधा लगा हुआ है, इसको हमें ज़्यादा नहीं तोड़ना चाहिए। थोड़ी मिट्टी आप हटा सकते हैं, मिट्टी अगर बहुत हार्ड है तो थोड़ी-थोड़ी हटा दो, लेकिन बहुत ज़्यादा मिट्टी हटाने से क्या होता है कि जो इसकी जड़ें हैं वो डैमेज हो जाती हैं। जब हम नर्सरी से कोई नया पौधा लेकर आते हैं तो वो कुछ छोटे से प्लास्टिक के कंटेनर में इस तरीके से लगा होता है, या फिर वो ग्रो बैग में, जो प्लास्टिक का ग्रो बैग होता है काले रंग का, उसके अंदर लगा होता है। तो आप उस ग्रो बैग को बहुत ही सावधानी से हटाएं। पौधे को शिफ्ट करते समय बहुत ही आसानी से ग्रो बैग को काट करके आपको निकालना है, जिससे कि जड़ें कम से कम ख़राब हो। अगर जड़ें ज़्यादा ख़राब हो गई, आपने ज़्यादा मिट्टी हटा दी, तो जड़ें शौक में चली जाती हैं। नए पॉट में शिफ्ट करने के बाद वो मिट्टी से पानी और खाना लेना एकदम से ही बंद कर देती हैं और पौधा लगाने के कुछ ही देर बाद आप देखेंगे कि जो इसके पत्ते हैं वो झुक चुके हैं, पौधा आपका कुछ मुरझाया हुआ सा दिखाई दे रहा है। तो इसका मतलब आपके पौधे की जो जड़ें हैं इनके ऊपर बुरा प्रभाव पड़ा है, आपने सही तरीके से अपने पौधे को शिफ्ट नहीं किया है। अब जो दूसरा कारण है कि पौधा लगाने के बाद आप क्या करते हैं कि भर भर के पौधे को पानी देना शुरू कर देते हैं। अगर आप नया पौधा लगाते हैं तो पहली बार में आप अच्छे से पानी दें, लेकिन कुछ दिनों तक पौधे को आप शेड में रखें और उसके बाद आप पानी बहुत ज़्यादा पौधे को न दें। ऐसे में भी पौधे की जो जड़ें हैं, जिन्होंने अच्छे से काम करना शुरू भी नहीं किया है, ज़्यादा पानी देने से गलनी शुरू हो जाती हैं, उनके अंदर फंगस लग जाता है और आपका पौधा मुरझाता हुआ आपको दिखाई देगा। तीसरी चीज़, जिस भी पॉट में आपने इसको लगाया है उसका जो छेद है वो प्रॉपर नहीं है, तो इसीलिए जब भी आप नया पौधा गुलाब का लगाते हैं तो गुलाब को बड़े ड्रेनेज वाले छेद वाले, बड़े छेद वाले पॉट में ही आपको लगाना है, जिससे कि जो भी पानी आप डालो आसानी से नीचे से निकल जाए और जितनी ज़रूरत पौधे को हो बस उतना ही पानी पौधा ले। मिट्टी को बस हमें मॉइस्ट रखना है, गीली मिट्टी कभी भी नहीं रखना है।
क्योंकि अगर आपने अच्छी पॉटिंग मिक्स इस्तेमाल की है, लगाते समय भी सारा ध्यान आपने रखा है, लेकिन जैसे ही आप पानी डालते हो तो पानी नीचे बेस में जा कर के रुक जाता है और ये रुका हुआ पानी आपके गुलाब के पौधे की जड़ों को गलाना शुरू कर देता है, फंगस लगा देता है। तो ये भी कारण बनता है आपके नए पौधे को ख़राब करने के पीछे। तो फ्रेंड्स, ये तो थे कारण। तो कारण आपको पता होना ज़रूरी है। कारण अगर आपको पता होगा तभी आप अपने पौधे को बचा पाएंगे। इसके बाद आता है ट्रीटमेंट कि अगर आपके नए पौधे में ये समस्या आ गई है तो आपको इसका इलाज कैसे करना है। सबसे पहले तो आपको अपने पौधे का पानी बिल्कुल रोक देना है। पानी आप इसको देना बिल्कुल भी बंद कर दीजिए और मिट्टी को आपको सूखने देना है। पौधा अगर आपने नया नया लगाया है तो इसको अभी आप शेड में ही रखेंगे, तेज़ धूप में आपको इसको नहीं रखना है। मिट्टी को कुछ आपको इस तरीके से सुखाना है, जैसे कि मेरे इस पॉट की मिट्टी आप देख रहे हैं ये सूख चुकी है। मिट्टी की थोड़ी सी गुड़ाई भी कर लीजिए ताकि नीचे तक जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए और मिट्टी के सूखने के साथ साथ जो फंगस होता है वो आधा फंगस तो अपने आप ही ख़त्म हो जाता है। अब हमें ट्रीटमेंट क्या करना है, क्योंकि जो हमारा नया पौधा है इसके अंदर बहुत ज़्यादा जड़ें अभी नहीं थी, अभी ये बहुत ज़्यादा स्टेबल नहीं था, तो ट्रीटमेंट के लिए आपको लेना है लहसुन के छिलके या फिर प्याज के छिलके। इन दोनों का लिक्विड फर्टिलाइज़र बना करके आपको इस पौधे की मिट्टी में जो आपका पौधा ख़राब हो रहा है, नया पौधा, उसको देना है हफ्ते में एक बार। उस फर्टिलाइज़र को डालने से पहले मिट्टी को आपको सुखाना है, मिट्टी को सुखाना ना भूलें। उस लिक्विड फर्टिलाइज़र को देने के बाद आपको और कोई भी पानी अपने पौधे को नहीं देना है। लहसुन के छिलके और प्याज के छिलके का इस्तेमाल मैं आपको यहाँ पर इसलिए बता रही हूँ क्योंकि ये दोनों जो चीज़ें हैं इनके अंदर सल्फ़र पाया जाता है, दोनों ही रूटिंग हार्मोन का काम करता है। और जब हम किसी पौधे में इन दोनों फर्टिलाइज़र को डालते हैं तो मिट्टी में कीड़ों को भी ख़त्म करता है, साथ में जो जड़ें हैं उसकी ग्रोथ को बढ़ाना शुरू कर देता है। यानी जो जड़ें काम नहीं कर रही हैं वो काम करना स्टार्ट कर देती हैं, ग्रोथ करना स्टार्ट कर देती हैं। तो ऐसे में आपका जो पौधा है जो कि शौक में जा चुका है, अगर नई जड़ें बनाना शुरू कर देगा तो आपका पौधा बच सकता है। अब यहाँ पर एक और ट्रीटमेंट है जो कि बहुत ही बढ़िया ट्रीटमेंट है, जो कि इस वीडियो में मैं आपको करके दिखा रही हूँ। इसमें भी आपको सेम इसी तरीके से मिट्टी की गुड़ाई करके पहले मिट्टी को सुखा लेना है। इसके बाद आपके घर में एलोवेरा ज़रूर होगा, आपने एलोवेरा का पौधा लगाया होगा तो आप एलोवेरा की एक दो पत्तियों को पानी में भिगो करके एक दिन के लिए रख दीजिए और उसका जो लिक्विड फर्टिलाइज़र बनता है उसको छान कर आपको उसको डाइल्यूट करके उस पौधे को देना है जो पौधा आपका सूखने लग गया है। एलोवेरा का इस्तेमाल यहाँ पर मैं इसलिए कर रही हूँ क्योंकि जो एलोवेरा का पौधा है ये भी एक रूटिंग हार्मोन का काम करता है। एलोवेरा एक नेचुरल एंटी फंगल भी है और एंटी बैक्टीरियल भी है। तो जैसे ही आप इस पानी को देंगे तो आपके पौधे की जो जड़ है वो ग्रोथ करना स्टार्ट कर देगी और जो भी फंगस और कीड़े इसके अंदर बन गए हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। इस बीच आपको कोई और पानी नहीं देना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। जैसे ही मिट्टी सूखे तो फिर से आपको यही वाला फर्टिलाइज़र, चाहे वो एलोवेरा का फर्टिलाइज़र है या फिर एलोवेरा अगर आपके घर में नहीं है तो आप प्याज के छिलके या फिर लहसुन के छिलकों को भिगोकर उसका लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाकर भी अपने उस पौधे को दे सकते हैं और अपने पौधे को आप बचा पाएंगे। फ्रेंड्स, ये तो था पहला पॉइंट कि जब नया पौधा हमारा ख़राब हो रहा है तो हमें ये ट्रीटमेंट करना है और इसके पीछे ये ये कारण होते हैं। इसके बाद दूसरा पॉइंट, अगर आपका कोई पुराना पौधा काफ़ी अच्छा पौधा है और अचानक से ही आपका पुराना पौधा जो कि स्टेबल है, फ्लावरिंग भी कर रहा है और सूखने लग गया है, तो आपको क्या करना है और इसके पीछे क्या-क्या कारण है, इसको कैसे बचाना है। तो उसके पीछे जो सबसे पहला कारण है वो ये है कि आपका पौधा पहले से ही कमज़ोर है। आपके पौधे की जो जड़ें हैं इन्होंने अच्छे से ग्रोथ नहीं किया है। पौधा आपका चल तो रहा है लेकिन मिट्टी में जड़ों की ग्रोथ काफ़ी कम है। दूसरी गलती आप करते हैं कि आपने पौधे को लगाते समय अच्छी मिट्टी का इस्तेमाल नहीं किया था। मिट्टी बहुत हार्ड है, जड़ें अच्छे से मिट्टी में ग्रोथ नहीं कर पा रही हैं, या फिर जिस पॉट में आपने लगाया था उसका जो छेद है वो प्रॉपर नहीं है, पानी जो आप देते हैं वो बेस में जा कर के रुक जाता है, नीचे से छेद से निकल ही नहीं पाता और आप ऊपर से बहुत ज़्यादा पानी अपने पौधे को देते रहते हैं। यानी ऊपर से आपको मिट्टी लगती है कि सूख चुकी है, मॉइस्ट है, लेकिन नीचे बेस में पानी रुका हुआ है। तो ये एक कारण बन जाता है आपके पौधे को सुखाने का, क्योंकि ये जो गलतियां आपने की हैं इसकी वजह से आपके पौधे में फंगस लग जाता है। और एक बार फंगस लग गया पौधे की जड़ों में, और गुलाब का पौधा एक ऐसा पौधा है जिसके अंदर बहुत ही आसानी से फंगस आकर लगता है। हमारे गार्डन में सबसे ज़्यादा ख़राब होने वाला पौधा जो कोई है वो है गुलाब का पौधा। तो फ्रेंड, जो कारण मैंने आपको बताया उसी में से एक वजह बन जाती है हमारे गुलाब के पौधे को ख़राब करने के पीछे। तो अगर आपका गुलाब का पौधा ख़राब हो रहा है तो आपको खुद ही उसके कारण का पता करना है। अब इलाज मैं आपको आगे बता देती हूँ कि अगर आपका कोई बड़ा पौधा, पुराना पौधा ख़राब हो रहा है तो सबसे पहले तो आपको चेक करना है कि इसकी जो ड्रेनेज है वो प्रॉपर है या नहीं है। ज़रूरत पड़ने पर आप इसकी मिट्टी और पॉट दोनों को बदल दो तो आपका पौधा बच जाएगा। अगर आपको लगता है कि सारी चीज़ें ठीक है, पॉट भी आपका ठीक है, मिट्टी भी आपकी ठीक है, आपको इनको नहीं बदलना है, तो इसके लिए सबसे पहले जो भी आपका पौधा है इसको आप तेज़ धूप वाली जगह पे रख दो। पुराने पौधे को आपको तेज़ धूप में रखना है, इसकी मिट्टी की करनी है गुड़ाई और मिट्टी को आपको पहले अच्छे से सूखने देना है। मिट्टी सूखने के साथ साथ पौधे की मिट्टी में लगा हुआ फंगस अपने आप ख़त्म हो जाएगा। अगर इसकी पुरानी पत्तियां झड़ रही हैं तो कोई बात नहीं, ज़्यादा चिंता का विषय नहीं है, आप उन पत्तियों को झड़ जाने दीजिए, लेकिन इसकी जो जड़ें हैं वो बची रहनी चाहिए, जो इसका तना है वो बचा रहना चाहिए, नई पत्तियां फिर से आ जाएंगी। जैसे ही इसकी मिट्टी सूख जाए तो आपको इसकी मिट्टी की अच्छे से गुड़ाई करके करना है आपको इसका ट्रीटमेंट, यानी अब इसकी जड़ों का इलाज करना है, लेकिन पानी आपको बिल्कुल भी रोक देना है, इस बीच आपको कोई भी पानी नहीं देना है।
अब आपको लेना है एक चम्मच हल्दी पाउडर, जो कि आपको आपके घर के किचन में ही मिल जाएगा। एक चम्मच हल्दी पाउडर को आप एक लीटर पानी में घोल करके इस पौधे की मिट्टी में डाल दीजिए जो आपका पौधा सूख रहा है। इस बीच आपको कोई भी और पानी नहीं देना है, कोई भी खाद, कुछ भी अपने पौधे को नहीं देना है। हल्दी एक बेस्ट नेचुरल इंसेक्टिसाइड है, फंगीसाइड है, तो आपके पास कोई भी सॉल्यूशन ना होने पर आप हल्दी पाउडर का इस्तेमाल करें। जैसे ही ये हल्दी वाला पानी जो कि आपने अपने पौधे को दिया है दो चार दिन बाद अच्छे से सूख जाए, इसकी मिट्टी सूख जाए, तो फिर से इस ट्रीटमेंट को आपको रिपीट करना है। यानी ये हल्दी वाला जो पानी है इसको फिर से आपको अपने पौधे को देना है। और इस बीच मैं आपको फिर से रिपीट कर रही हूँ कि आपको अपने पौधे में कोई भी पानी नहीं देना है, सिर्फ ये हल्दी वाला पानी देकर ही मिट्टी को सुखाना है। इस ट्रीटमेंट को बस दो बार आप करें, पानी का ध्यान रखें, आपका सूखता हुआ पौधा फिर से बच जाएगा, आप इसको बचा पाएंगे। इसके बाद आती है तीसरी चीज़। तीसरा पॉइंट क्या है जिसकी वजह से गुलाब का पौधा अचानक से सूखने लग जाता है, मरने लग जाता है। तीसरा कारण है ओवर फर्टिलाइज़र। ज़रूरत से ज़्यादा खाद गुलाब के पौधे को ख़राब कर देती है। अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा गुलाब के पौधे को खाद दे देते हो तो ये अचानक से ही आपके पौधे की जो जड़ें हैं इसको जला देती है। ख़ास तौर पे जो केमिकल फर्टिलाइज़र जिनको सही तरीके से नहीं पता कि कितनी मात्रा देनी है, कितना आपको देना है, देने का सही तरीका क्या है, तो आप कभी भी बिना सोचे समझे अपने पौधे में खाद ना डालें, क्योंकि जो वीडियो आप देख रहे हैं उस पौधे की कंडीशन अलग है और आपके पौधे की कंडीशन अलग है। तो हमेशा आप अपने पौधे की कंडीशन को देखकर सोच समझकर ही अपने पौधे में खाद डालें। ज़्यादा खाद देने से अगर एक बार पौधा आपका ख़राब हो गया, आपकी जड़ें ख़राब हो गई, तो फिर इसको बचाना मुश्किल होता है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि जो भी मात्रा आपको बताई जाती है हमेशा उस मात्रा से आप कम मात्रा अपने पौधे को दें। दूसरी चीज़, कभी भी केमिकल फर्टिलाइज़र को आप तेज़ धूप में अपने पौधे में ना डालें, किसी भी पौधे में आप ना डालें। अगर आप होममेड फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल अपने पौधे में करते हैं तो पहली बार में आप फर्टिलाइज़र को डाइल्यूट ज़रूर करें, यानी उसमें थोड़ा सा और पानी मिलाकर फर्टिलाइज़र को डालें। तीसरी चीज़, आप हमेशा दो फर्टिलाइज़र के बीच में, यानी आज आपने फर्टिलाइज़र डाला तो आपको कोई और फर्टिलाइज़र डालना है तो कम से कम सात दिन का गैप आप ज़रूर रखें। एक और चीज़ जो कि आप गलती करते हैं कि बहुत ज़्यादा गीली मिट्टी में कभी भी आप कोई भी होममेड फर्टिलाइज़र ना डालें। हम मैं आपको हमेशा अपने वीडियो में बताती रहती हूँ कि बहुत गीली मिट्टी में आपको ये फर्टिलाइज़र नहीं देना है, क्योंकि जब भी हम बहुत ज़्यादा गीली मिट्टी में कोई होममेड फर्टिलाइज़र देते हैं तो ये भी एक कारण बन जाता है पौधे की जड़ में फंगस लगने का, और इसकी वजह से आपका पौधा ख़राब हो सकता है। तो आपको फर्टिलाइज़र भी बहुत ही सावधानी से अपने पौधे में डालना है।
तो फ्रेंड्स, जो जो गलतियां हम करते हैं जिसकी वजह से हमारा गुलाब का पौधा सूख जाता है, ये सारी चीज़ें मैंने आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर की है, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आते रहते हैं गुलाब के पौधे से रिलेटेड और सभी कमेंट्स का आंसर देना मुश्किल होता है क्योंकि मुझे आपके पौधे की कंडीशन पूरी तरीके से नहीं पता है। इस वीडियो को देखने के बाद भी आपको कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, लेकिन पहले आप कारण का पता करें तभी आप अपने पौधे का समाधान करें। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।